Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप सभी के बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि सर जी मिड सेमेस्टर क्या है, मिड टर्म क्या है, इसकी परीक्षा दो जो होनी है वो आखिरकार किस टाइप की होगी, अर्थात ऑब्जेक्टिव होगी या लिखित होगी, यानी सब्जेक्टिव या ऑब्जेक्टिव किस फॉर्म में आपका पेपर आएगा, कितने प्रश्न करने अनिवार्य होंगे, इसका क्या महत्व है, क्या मिड टर्म परीक्षा देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए, ऐसे तमाम प्रकार के प्रश्न और आखिरकार देनी चाहिए तो क्यों देनी चाहिए, या ऐसे प्रश्न आपके मन में बहुत बन रहे हैं और अगर देनी चाहिए तो तैयारी आपको कैसी करनी चाहिए, यानी कहाँ से करनी चाहिए, कितना पढ़ना चाहिए और किन किन टॉपिक्स को तैयार करना है, कौन कौन से अध्याय को हमको पढ़ना है। तो ये तमाम प्रकार के जो प्रश्न आपके कमेंट सेक्शन में आ रहे थे उन सभी को ध्यान में रख करके मैं वीडियो बना रहा हूँ। वीडियो को अंत तक देखिएगा, पसंद आती तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिए सभी दोस्तों के पास अपने जितने भी आपके पास दोस्त हैं। चलिए, तो मिड सेमेस्टर की मैं बात कर रहा हूँ। मिड सेमेस्टर एग्जाम्स का मतलब सबसे पहले जान लीजिएगा कि ये होता है जैसे कि अब पहले B.A होता था तीन साल का, अभी तीन ही साल का है, कुछ यूनिवर्सिटी चार साल की बता रहे हैं, को बाकी लगभग अधिकतर विश्वविद्यालय तीन साल में ही B.A की परीक्षा होगी, मतलब तीन साल का ही कोर्स है। और इसमें क्या कर दिया गया है, यानी सेमेस्टर टाइप का जो है कैटेगराइज कर दिया गया है, यानी कि सेमेस्टर माने होता है छमाही परीक्षा एक प्रकार से, यानी प्रत्येक छः महीने पे एक सेमेस्टर की परीक्षा होगी, ठीक। यानी कि अब आपको साल में दो बार परीक्षाएं देनी पड़ेगी, सेमेस्टर के तहत बात करूँ, उसमें भी आपको खास करके अगर बात करूँ तो पहले आपको तीन बार केवल परीक्षा देनी होती थी साल के अंत में, लेकिन अब आपको छः बार परीक्षा देनी होगी, मुख्य मुख्य परीक्षाएं, ठीक। लेकिन एक मिड परीक्षा जो होती है, मिड टर्म जिसको कहते हैं, मिड सेमेस्टर बोलते हैं, जो कि कॉलेज में, यानी जिस कॉलेज में आप पढ़ रहे हो उस कॉलेज में ही परीक्षा आपकी संपन्न करवा ली जाएगी, उसको हम कहते हैं मिड टर्म, यानी कि एक प्रकार से तिमाही परीक्षा जिसको आप बोल सकते हैं, यानी कि सेमेस्टर का मध्य, यानी आप इस परीक्षा के माध्यम से ये आंक सकते हैं अपने आप को कि आपके अंदर क्या गलतियां हैं, कितनी तैयारी आपको और करनी चाहिए और किस प्रकार से उत्तर आपको लिखना चाहिए। ये तमाम प्रकार की जो गलतियां आपको खास करके हो जाती हैं पेपर देते समय मुख्य एग्जाम में सेमेस्टर टाइप में, तो वो आप मिड टर्म में उसको सुधार कर लें। यानी ये कॉलेज पर डिपेंड होता है, कॉलेज इसका एक प्रकार से आंतरिक मूल्यांकन, मिड टर्म परीक्षा, असाइनमेंट, ये सब, ठीक है, इन सभी को ध्यान में रख करके आपको नंबर देते हैं, ठीक। पचहत्तर नंबर का आपका पूर्णांक होता है, उसके बाद में बाकी का जो पच्चीस नंबर होता है वो पंद्रह नंबर इससे मिड टर्म के, बाकी दस नंबर मतलब कि आपके अलग से इधर उधर से मिला करके मिलते हैं, यानी कि आंतरिक मूल्यांकन हो गया, पीडीएफ आपकी जो एक प्रकार से प्रैक्टिकल फाइल हो गई, या फिर जो कुछ भी आप असाइनमेंट वगैरह लिखते हैं वो सब, ठीक। तो ये एक प्रकार से होता है मिड टर्म परीक्षा का मतलब होता है ये देना सबसे पहले जान लीजिए अनिवार्य है, ठीक, आपको देना चाहिए। अगर आप नहीं देंगे तो आपको हो सकता है जो आपका आंतरिक मूल्यांकन हो रहा है उसमें दिक्कत आए, तो आप इस परीक्षा को ज़रूर देने का प्रयास करें। मेरे हिसाब से ज़्यादा बेटर रहेगा, आपको अच्छा अनुभव मिलेगा। और एक प्रकार से आपको मैं बता दूं कि कहाँ से तैयारी करनी है, उसके लिए आपको मैं सबसे पहले आपको ले चलूँगा कि पेपर आपका कैसा आएगा। पेपर की अगर बात की है तो पेपर खास करके आपका लिखित फॉर्म में होगा। लिखित फॉर्म में मतलब जैसे कि चार से पाँच, यानी लगभग पाँच प्रश्न आपके लिखित टाइप के पूछे जाएंगे, जिनमें से लगभग आपके तीन प्रश्न लघु उत्तरीय के होंगे और दो प्रश्न आपके दीर्घ उत्तरीय के हो सकते हैं। इनमें से आपको एक लघु उत्तरीय का और एक दीर्घ उत्तरीय के प्रश्न आपको करने के लिए बोला जाएगा। ठीक, ये अधिकतर विश्वविद्यालय यही फंडा अपनाती हैं, तो यही फंडा लगभग अधिकतर विश्वविद्यालय अपनाती, तो ये भी मान करके चलो कि इसी प्रकार से होगा, यानी कि लगभग चार पाँच प्रश्न पूछे जाएंगे, कुछ लघु उत्तरीय के होंगे, कुछ दीर्घ उत्तरीय के होंगे। लघु उत्तरीय को दो सौ शब्दों में, दीर्घ उत्तरीय को पाँच सौ शब्दों में, इस प्रकार से आपको लिखना होगा। एक घंटे का समय मिलता है, ठीक है, और आपको यहाँ पर पंद्रह नंबर का पूर्णांक होता है। अब यूनिवर्सिटी डिपेंड करता है कि वो किस तरीके से वो कॉलेज आपका कैसा जो है करवाती है परीक्षा, तो वो आप लोग अपने कॉलेज में संपर्क करके पता कर सकते हैं कि सर हमारी किस तरीके से होगी। बाकी पेपर आपका लगभग सभी का लिखित ही होना है, ठीक, तो परेशान नहीं होना आपको। जो ddu का अभी मिड टर्म का लगा हुआ है, या डॉक्टर राम मनोहर लोहिया डी, और इसके अलावा चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय हो गया, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी हो गई, ठीक है, कानपुर विश्वविद्यालय हो गया अपना। इसके अलावा आप देखिएगा और भी सिद्धार्थ विश्वविद्यालय है, ठीक, इसके अलावा और भी तमाम सारे विश्वविद्यालय आपको पता होगा, भीमराव अंबेडकर, ठीक है, मुजफ्फरपुर यूनिवर्सिटी, इसी प्रकार से माँ शाकुंभरी, तमाम प्रकार की जो यूनिवर्सिटीज़ आपको यहाँ पर दिखाई पड़ रही होंगी। सभी विश्वविद्यालय में जब आप जाएंगे तो मिड टर्म की परीक्षा होती है, यहाँ तक कि B H U, N U, इन सभी में भी आप देखिएगा, डी यू में, lu, इन सभी में आपको मिड टर्म की परीक्षा देनी पड़ेगी, क्योंकि ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी में कहा गया ताकि छात्र अपना प्रिपेयरिंग कर सके सही तरीके से। तो पेपर आपका लिखित होगा। दूसरी बात, कितने पेपर होंगे भाई, तो देखिए जैसे कि दीनदयाल उपाध्याय यूनिवर्सिटी की बात करूँ तो वहाँ पर एक सब्जेक्ट के दो पेपर होते हैं। फर्स्ट सेमेस्टर में दो पेपर होते हैं, सेकंड सेमेस्टर में दो पेपर हुए एक सब्जेक्ट के। इसी प्रकार से आपका जब थर्ड सेमेस्टर आप देने जा रहे हो तो उसमें भी आपके हो सकता है कि जैसे कि वहाँ पर कोडिंग है, जैसे एक सौ तीन, एक सौ दो, एक सौ चार, इस प्रकार से, तो हो सकता है दो पेपर आपके हों। लेकिन अधिकतर सभी विश्वविद्यालय में नब्बे परसेंट विश्वविद्यालय आपकी एक ही परीक्षा लेंगे, एक सब्जेक्ट की यानी हिंदी की एक ही परीक्षा ले लेंगे और आपका हो जाएगा। तो यानी कि लगभग एक ही पेपर होने होते हैं, ठीक है। इसके अलावा तैयारी कैसे करनी है, तैयारी के लिए मैं आपको बता दूं कि शुरुआत के लगभग आप तीन से चार चैप्टर या लगभग पाँच चैप्टर आप तैयार कर, तीन से चार चैप्टर अगर आप शुरुआत के तैयार है तो आप मिड टर्म परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त कर लोगे। तो शुरुआत के जो मैंने चैप्टर वन और चैप्टर टू पढ़ाया है हर एक सब्जेक्ट का, फर्स्ट सेमेस्टर का और थर्ड सेमेस्टर का, चूँकि दोनों की मिड टर्म परीक्षा लगी हुई है तो फर्स्ट सेमेस्टर और थर्ड सेमेस्टर के और चैप्टर वाइज मैंने वीडियोस दी है, चैप्टर वन चैप्टर टू दो दो वीडियोस हो चुके हैं लगभग अधिकतर जो है सब्जेक्ट्स की, तो आप देख लीजिएगा, वहीं से प्रश्न आएगा। ए सोशियोलॉजी में मैंने जो सोशियोलॉजी की परिभाषा बताई वहाँ से प्रश्न तय है आना सोशियोलॉजी में, उसकी प्रकृति को, नेचर को लेकर के प्रश्न आता ही आता है हमेशा, ठीक, कोई बचा ही नहीं। हिंदी में आप देखिएगा तो हिंदी साहित्य के इतिहास को लेकर के एक प्रश्न जरूर बनेगा, वो भी मैंने पढ़ा दिया। हिंदी साहित्य का इतिहास लेखन उसमें आदिकाल मैंने पढ़ा दिया, वहाँ से एक प्रश्न तो बनना तय है। इसके अलावा आप देखिएगा जो भी कुछ आप फर्स्ट सेमेस्टर या थर्ड सेमेस्टर की बात करूँ मैं तो लगभग चैप्टर टू तक मैं पढ़ा चुका हूँ, तो आप एक बार उन दोनों वीडियोज़ को फिर से देख लीजिएगा और यही आपकी मिड टर्म परीक्षा के लिए बेहद ही कारगर सिद्ध होगा, बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्ध होगा। और आपको उत्तर कैसे लिखना है इसको लेकर के मैंने एक वीडियो कॉपी कैसे लिखती है उसको बनाई रखी, तो आप देख लीजिएगा कॉपी लेखन की प्रक्रिया किस तरीके से होती है, उसमें ध्यान देना होगा आपको। इसके अलावा एक बात और यहाँ पर ध्यान रखिएगा, और एक मॉडल पेपर हमने हिंदी का डाला हुआ है फर्स्ट सेमेस्टर का भी है, तो आप देख लीजिएगा। बाकी जो हमारे फर्स्ट सेमेस्टर वालों के लिए तो एक बढ़िया तैयारी ये है कि उनकी जो वार्षिक मतलब कि जो सेमेस्टर की परीक्षाएँ हुई थी उसके पेपर भी हमने अपलोड किए हैं अपने चैनल पर, उसको सॉल्व भी करवाया है। तो आप जो है हमारे प्ले में जाइएगा यूट्यूब पर, वहाँ पर आपको प्ले लिस्ट में जब अंदर जाइएगा तो आपको फर्स्ट सेमेस्टर 2022 की प्लेलिस्ट मिल जाएगी। उस प्लेलिस्ट में आपको model paper, question paper solve करके और इसके अलावा जो चैप्टर वाइज क्लासेस हैं उसको आपको मिल जाएगी, तो आप हर एक सब्जेक्ट का देख सकते हैं सीरियल वाइज। ओके, इसके अलावा थर्ड सेमेस्टर की भी आप देखिएगा, शुरुआत में हमने प्लेलिस्ट सर्च कर दी, उसी में सब सब्जेक्ट की मिल जाएगी आपको चैप्टर वन चैप्टर टू, तो आप एक बार जरूर विजिट करिएगा, देखिएगा, अच्छे तरीके से आपकी तैयारी होगी। तो मिड टर्म का और कोई लफड़ा हो और कोई प्रश्न तो आप बताइएगा। ये प्रश्न, ये नंबर जो होता है आपका उसमें जुड़ता है, ठीक। तो इसमें आप ये मत सोचिएगा कि ये नंबर जुड़ता नहीं है, ये नंबर आपका जुड़ेगा, तो इसमें भी आपको थोड़ा सा मेहनत करने की आवश्यकता है। आप एक बार पुनः वीडियो को, दोनों वीडियोस को देख लीजिएगा। बाकी जो भी मॉडल पेपर फर्स्ट सेमेस्टर वाले हैं क्वेश्चन पेपर, उनको आप चार से पाँच बार देख लीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। Okay, B A B S C B com सभी के लिए बता रहा हूँ, फर्स्ट सेमेस्टर और थर्ड सेमेस्टर दोनों के लिए बहुत महत्वपूर्ण बातें हैं, ठीक। ये बात ध्यान रखिएगा। और आने वाली परीक्षा जैसे सेकंड सेमेस्टर की जब होगी, फोर्थ सेमेस्टर सभी में मिड टर्म की परीक्षा होगी, आपको देना अनिवार्य होता है, क्योंकि आपको जो ये पच्चीस नंबर मिलता है वो इसी के आधार पर मिलता है। पंद्रह नंबर लगभग आपके इसी लिखित परीक्षा पर होते हैं, बाकी आपका कुछ वाइबा वगैरह या असाइनमेंट वगैरह जो भी कॉलेज का प्रोसेस होगा वो बता देंगे कॉलेज वाले। और कुछ कॉलेज वाले अभी भी हैं कि वो आलसी में ही जी रहे हैं, वो करवाना ही नहीं चाह रहे मिड टर्म परीक्षा। चलिए, हालांकि करवाना बहुत ज़रूरी है, बेस्ट है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपके जो भी प्रश्न हैं आप कमेंट सेक्शन में लिखने का प्रयास करिएगा, मैं उसका उत्तर देने का पूर्ण प्रयास करूंगा। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।